हेलो फ्रेंड्स, फिर से स्वागत करता हूं अपने इस नए व्लॉग में। दोस्तों सीट बेल्ट बांध लीजिए क्योंकि खुर्रम ब्लॉगर के इस वीडियो में मिलने वाला है आपको ऐसा इन्फॉर्मेशन जो अभी किसी यूट्यूब चैनल पर नहीं है। आज हम बात करने जा रहे हैं Delhi के अंदर terminal वन, terminal टू और terminal थ्री के बीच जो shuttle bus चलता है, inter terminal shuttle bus, उसको आप कैसे अवेल कर सकते हैं और उसको अवेल करके आप कितना पैसा सेव कर सकते हैं, और दोस्तों एक terminal से दूसरे terminal जाने में कितना टाइम आपको लगेगा और आपको कनेक्टिंग फ़्लाइट में कितना टाइम होना चाहिए। तो दोस्तों अगर आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। तो दोस्तों शुरू करते हैं अपना ये व्लॉग। जैसे ही आप terminal थ्री में डोमेस्टिक अराइवल पर बैगेज लेके आप बाहर आएंगे, कुछ इस तरीके का व्यू आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों अगर आप इंटरनेशनल या डोमेस्टिक किसी भी फ़्लाइट से आ रहे हैं, आप इस एरिया में आएंगे बैग लेने के बाद। इस एरिया में आपको ट्रांसफ़र डेस्क, रेस्टोरेंट और शॉपिंग के कुछ आउटलेट्स देखने को मिलेंगे। और आप अपने लेफ्ट हैंड साइड पे जाकर अराइवल में terminal थ्री में गेट नंबर वन से लेके सिक्स है एग्जिट करने के लिए, आप किसी भी गेट से एग्जिट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये गेट नंबर थ्री आपको सामने दिखाई दे रहा है। ये गेट नंबर थ्री से पैसेंजर अब एग्जिट करने के लिए जा रहे हैं। आप किसी भी गेट से आप एग्जिट करें। एग्जिट करने के बाद जैसे ही आप अपनी आगे बढ़ेंगे तो दोस्तों आप देख सकते हैं गेट नंबर टू के सामने डोमेस्टिक अराइवल में आपको कुछ ऐसा व्यू मिलेगा, जहां पर आप सामने ही देखेंगे तो आपको taxi counter left hand side और राइट हैंड साइड दोनों साइड देखने को मिल जाएगा। बट दोस्तों मैं आपको इनका फेयर बता देता हूं जो मैंने इनसे मालूम किया। एक टैक्सी काउंटर ने चार सौ चालीस रुपये बताया और एक टैक्सी काउंटर ने चार सौ अस्सी रुपये। तो दोस्तों अगर आपकी फ़्लाइट टी थ्री से है और आप terminal वन कनेक्टिंग फ़्लाइट पकड़ने जा रहे हैं तो दोस्तों उसके लिए अगर आपके फ़्लाइट टाइम में चालीस या पचास मिनट है तो ये टैक्सी आपको लेनी ही पड़ेगी और आपको इतना पैसा खर्च करना पड़ेगा। और ये जो सामने रास्ता है इन दोनों टैक्सी काउंटर के बीच से, ये रास्ता ओला उबर के लिए है, उनका भी चार्जेस चार सौ से ऊपर ही आने वाला है। तो दोस्तों अगर आपका टाइम कम है तो ये टैक्सी आप अवेल कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप लेफ्ट हैंड साइड में आगे की तरफ हम बढ़ेंगे तो वहाँ पर आप जैसे ही जाएंगे, यहाँ हर पिलर पर नंबर डले हुए हैं, जैसा आप देख सकते हैं pillar number nine right hand side में, और ये पिलर नंबर टेन पर आपको एक ऐसा shuttle bus काउंटर मिलने वाला है। और यहाँ पर shuttle bus काउंटर पर जाकर आप इस तरीके से लाइन में क्यू होकर अपना पुराना बोर्डिंग कार्ड दिखाएंगे और terminal वन से जो फ़्लाइट है उसका आप टिकट इनको दिखाएंगे। तो देख सकते हैं आप सामने स्क्रीन पर पढ़ सकते हैं, free coupon for inter shuttle bus service. तो ये काउंटर आपको मिलेगा, यहाँ पर आपको वो अपना डिटेल देना है और वो डिटेल देने के बाद वो आपसे कुछ चीज़ें मालूम करेंगे, आपकी कौन सी फ़्लाइट से आए हैं और किस फ़्लाइट से अब आगे जा रहे हैं। उसके बाद आपको एक ऐसा कूपन प्रोवाइड कर दिया जाएगा। ये कूपन आपको जीएमआर की तरफ से मिलता है Airport की साइड से, तो आप इस पे चीज़ें पढ़ सकते हैं, फ़्लाइट नंबर, किस फ़्लाइट से आप आए थे और किस फ़्लाइट से आप terminal वन से जा रहे हैं। ये कॉपी डीटीसी कॉपी है जो हमें अंदर कंडक्टर को देनी होती है और ये कॉपी पैसेंजर की थी जिसको हमें अपने पास रखना है। अगर चेकिंग के लिए कोई भी चेकर आता है तो पैसेंजर कॉपी आपको शो करनी होती है। ये वाउचर लेने के बाद देखो ये आपको ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव मिनट का टाइम डिफरेंस होता है shuttle bus का। फ्रीक्वेंसी जो है हर ट्वेंटी मिनट्स या फिफ्टीन मिनट्स में आपको बस मिल जाती है। फिर उसके बाद हम ये बस बोर्ड कर लेते हैं। बस बोर्ड करने के बाद तो दोस्तों आप अपना सामान वगैरह सब ईजिली इसके अंदर रख सकते हैं। बस काउंटर के सामने ही ये बस आती है, आपको कहीं जाना नहीं होता और आप आराम से ईजिली अपनी सीट लेकर बैठ जाइए। उसके बाद बैठने के बाद ये बस ज़्यादा देर रुकती नहीं है क्योंकि कनेक्टिंग फ़्लाइट में पैसेंजर्स के ज़्यादा टाइम नहीं होता है, तो वो बस ए पैसेंजर लेती है और उसके बाद terminal थ्री से रवाना हो जाती है। तो ये बस terminal थ्री से रवाना होकर सबसे पहले अब टी टू जाने वाली है। हालांकि T two airport terminal three के सामने ही है, बाई वॉकिंग भी आप जा सकते हैं, बट जो लोग terminal वन से अभी आए हैं तो वो टी थ्री उतरे हैं कुछ लोग जिनकी टी थ्री से फ़्लाइट है, और अब कुछ लोग टी टू पर उतरने वाले हैं। तो देखिए आप सामने अब हम terminal टू पहुंच सकते हैं और सिर्फ और सिर्फ टेन मिनट्स के अंदर हम terminal टू पहुंच गए हैं बाई बस, और बाई वॉक आप पाँच मिनट से पहुंच सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप terminal टू के बराबर से जब हम जाएंगे तो यहाँ पर इसका shuttle bus का एक अलग से एरिया है। ये देखिए यहाँ पर भी terminal टू पर shuttle bus काउंटर का एरिया है। terminal टू में जो पैसेंजर्स को उतरना था वो यहाँ पर गेट डाउन हो गए हैं और दूसरे पैसेंजर्स जो नए पैसेंजर हैं जिनको terminal वन जाना है वो अपना वाउचर लेके इस बस को बोर्ड कर चुके हैं। तो दोस्तों बस बोर्ड करने के बाद फिर यहाँ से बस निकलेगी और अब ये बस सीधा terminal वन के लिए रवाना हो जाएगी। तो दोस्तों 10 मिनट आपको लगे हैं terminal टू आने में, सिर्फ terminal थ्री से इस बस के अंदर। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप ये वाउचर अवेल नहीं करते हैं जो shuttle bus काउंटर से आपको मिलता है तो आपको ज़्यादा चार्जेस फिर भी नहीं पड़ता है। ट्वेंटी फाइव रुपीज़ पर पैसेंजर का इसका टिकट है। अगर आप वाउचर नहीं ले पाते हैं या आपको पता नहीं है, हालांकि मैंने ये वीडियो सिर्फ इसीलिए बनाई है ताकि आप लोग थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन इस वीडियो को देख के ले लें और वाउचर ज़रूर लें shuttle bus काउंटर से। बट इन केस अगर आपका वाउचर खो जाता है या आप नहीं ले पाते हैं तो भी ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का इस बस के अंदर आपको टिकट लगेगा terminal वन से terminal टू जाने के लिए या terminal थ्री जाने के लिए या terminal थ्री से terminal टू या terminal वन जाने के लिए। तो दोस्तों कितना रीज़नेबल चार्जेस है आप देख सकते हैं, जहां टैक्सी आपको चार्ज करती है चार सौ चालीस रुपये या चार सौ अस्सी रुपये। ये देखिए दोस्तों terminal टू से निकलने के बाद पंद्रह मिनट में ही सिर्फ हम अब terminal वन पहुंच चुके हैं। तो अब ये हम terminal वन के डिपार्चर एरिया में हम जाने वाले हैं। तो यहाँ पर आपको कहीं पर भी कुछ नहीं करना है, जो वाउचर था वो आपने कंडक्टर को दे दिया, आपको कोई भी चार्जेस और नहीं देना है अगर आपके पास वाउचर है तो। terminal वन डी का ये डिपार्चर एरिया है, यहाँ पर हम अब पहुँच चुके हैं और terminal वन डी के जितने भी पैसेंजर्स हैं जिनकी फ़्लाइट terminal वन डी से है वो लोग यहाँ पर उतरकर सीधा डिपार्चर, ये देखिए ये डिपार्चर एरिया है terminal वन डी का, यहाँ से आप अंदर जाएंगे और अपनी फ़्लाइट यहाँ से आप बोर्ड कर लेंगे। और दोस्तों जो terminal वन डी से अगर आपका फ़्लाइट है और आपको terminal थ्री जाना है तो दोस्तों terminal वन का कुछ ऐसा एरिया है, अराइवल का भी यहाँ काफ़ी कंस्ट्रक्शन चल रही है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको ऐसा एक शॉप मिल जाएगा, liquor wine shop left hand side में, और निकलते ही आपको ये साइन सारे।
इस डायरेक्शन में आपको मूव करना है और सामने ही आपको एक हेल्प डेस्क मिलेगी और सामने ही दो टैक्सी काउंटर है तो टैक्सी काउंटर का फेयर सेम रहेगा, चाहे आप टी वन से टी थ्री जा रहे हो या टी थ्री से टी वन। तो दोस्तों जैसे ही फिर आप इस काउंटर के आगे से लेफ्ट हैंड साइड पे आप जाएंगे तो आपको देखने को मिलेगा इधर कॉर्नर में inter terminal shuttle bus का काउंटर। तो इसके अंदर आपको सेम वही प्रोसेस करना है जैसे आपने terminal थ्री पर किया था। terminal वन आने के लिए आप टी वन पर जाएंगे इस बस काउंटर पर और आपको अपना पुराना बोर्डिंग कार्ड जिस फ्लाइट से आप आए हैं टी वन पर और टी थ्री का टिकट या फिर बोर्डिंग कार्ड आप इनको शो करेंगे। तो ये देखिए passengers जो हैं वो अपना वाउचर अवेल कर रहे हैं अपनी डिटेल्स देकर। तो इसी तरीके से आपको अपना पूरा टिकट और बोर्डिंग कार्ड इनको शो करना है। शो करने के बाद आपको वाउचर मिल जाएगा और आपको इस लाइन में क्यू अप होना है, बस आने का इंतज़ार करना है जो टेन टू फिफ्टीन मिनट्स में आ जाती है। तो ये सामने से आप देख रहे हैं shuttle bus आ चुकी है और सिर्फ दस मिनट में ही ये shuttle bus आ गई है। तो दोस्तों काफ़ी अच्छी फ्रीक्वेंसी है और आप देख पा रहे होंगे कि सिर्फ आपको सिर्फ वाउचर से अगर आप ट्रैवल करते हैं तो आपका सारा का सारा पैसा सेव हो जाता है, जो आपको चार्जेस चार सौ चालीस रुपये चार सौ अस्सी रुपये टैक्सी वाले बताते हैं। तो दोस्तों कितना रीजनेबल आपको पड़ जाता है, कोई चार्जेस आपको नहीं देना पड़ता अगर आप वाउचर अवेल करते हैं इस shuttle bus के अंदर। और फिर भी अगर वाउचर नहीं लिया तो सिर्फ ट्वेंटी फाइव रुपीज़ पर पैसेंजर आपको अवेल करना है। तो देखिए कंडक्टर अब सबसे वाउचर कलेक्ट कर रहे हैं जिसके नीचे लिखा होता है डीटीसी कॉपी, वो वाउचर कंडक्टर ले लेते हैं और दूसरी कॉपी पैसेंजर कॉपी आपके पास रहती है। अगर इस बस में चेकर मिलते हैं, क्योंकि ये थोड़ा सा सिटी की साइड से होके जाती है बस, तो आपको पैसेंजर कॉपी आपकी दिखानी होती है, उसको रखिएगा, उसको गिराइएगा मत या उसको ख़राब मत कीजिएगा। देखिए फिर आप terminal थ्री की तरफ अब आगे बढ़ रहे हैं इसी बस के अंदर। तो terminal थ्री से जो आपकी फ़्लाइट है तो टी वन से terminal थ्री आने के लिए भी आपको ट्वेंटी फाइव मिनट्स या ट्वेंटी मिनट्स से ज़्यादा नहीं लगेगा। तो दोस्तों जिन लोगों की फ़्लाइटों में मैं आपको बता दूंगा, जिनकी भी कनेक्टिंग फ़्लाइट में एक घंटा या फिर एक घंटा पंद्रह मिनट या बीस मिनट, एक घंटे से ऊपर का अगर टाइम है या एक घंटा है तो वो ये shuttle bus ज़रूर अवेल करें और टैक्सी ना लें। बट अगर जो बिज़नेस ट्रैवलर हैं और जो लोग चाहते हैं, जिनके पास काफ़ी पैसा है, तो वो लोग जाकर टैक्सी भी अवेल कर सकते हैं, जिसके चार्जेस मैंने आपको बता दिया है। terminal थ्री से टी वन जाने के चार सौ चालीस रुपये एक काउंटर ने बताया और चार सौ अस्सी रुपये दूसरे काउंटर ने, और ओला ऊबर के भी चार्जेस चार सौ रुपये से ऊपर ही आते हैं। तो देखिए terminal थ्री के अराइवल एरिया में हम पहुंच चुके हैं। ये हमारी बस है, इससे उतरते ही आप फिर से पिलर नंबर नाइन और टेन पर हम अभी आ चुके हैं terminal थ्री पे। तो इसमें जैसे ही हम आगे बढ़ेंगे तो ये लिफ्ट है डिपार्चर एरिया में जाने के लिए और विजिटर एंट्री टिकट आपको दिख जाएगा, तो लिफ्ट आप ले सकते हैं या फिर ये एलिवेटर से आप ऊपर जा सकते हैं।
डिपार्चर एरिया लेवल टू पर आप जा सकते हैं इस एलिवेटर के थ्रू। तो दोस्तों, अगर मेरी इस वीडियो से आपको ज़रा भी इन्फॉर्मेशन या आपको ज़रा भी हेल्प हो पाई है तो दोस्तों वीडियो को ज़रूर लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। मैंने बहुत इजी और बहुत ही इजी वे में आपको ये प्रोसेस पूरा समझा दिया है और आप कितना ज़्यादा पैसा अपना सेव कर सकते हैं अगर आप ये वीडियो देख के सेम चीज़ फॉलो करते हैं। तो दोस्तों फिर से मिलता हूँ एक नए व्लॉग में। इसी तरीके से चैनल पर प्यार बरसाते रहिए, वीडियो को शेयर कीजिए और लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए चैनल।